गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है। आज 6 दिसंबर है तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर में PT, मेंस प्लस इंटरव्यू और इन कौन कौन से न्यूज़ को कवर किया गया है उसे हम लोग देखेंगे, आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, सपोर्ट, सपोर्ट कीजिए, बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और कमेंट सेक्शन बॉक्स में जो भी प्रश्न पूछे जाते हैं उसका उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा। अनु कुमार की जो अभ्यर्थी हैं वो लगातार प्रयास करती है, आप निरंतर प्रयास करते रहिए, आपकी सफलता आपके पास होगी, क्योंकि इससे आपका इंटरनल डेवलपमेंट लगातार हो रहा होगा, आप स्वयं में महसूस करेंगे। आप कमेंट सेक्शन में अपने विचार ज़रूर लिखिएगा। आप पहले चीज़ों को कैसे सर्च करती थी, वर्तमान में जब दैनिक जागरण न्यूज़पेपर एनालिसिस देख रही हैं तो कैसे करती है, तो ज़रूर वॉच में सभी स्टूडेंटों का देखता हूँ क्या वो कर रहे हैं, कैसे कमेंट को करते हैं, साथ ही साथ चीज़ों को कैसे समझ रहे हैं। यह सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट बात है। केवल पेपर के एनालिसिस को पढ़ लेना, सुन लेना या उसके पीडीएफ को देख लेना ही इम्पोर्टेंट पार्ट नहीं होता है। उसके थीम को क्या आप समझ पा रहे हैं और उसका उत्तर आपके आंसर राइटिंग में आ रहा है, ये इम्पोर्टेंट फैक्टर है। उसके कंटेंट आपके आंसर राइटिंग में आ रहे हैं या नहीं आ रहे। अगर किसी प्रकार के एनालाइज, किसी भी टॉपिक पर एनालिसिस कराया गया, उसके थीम को आप क्या जस्टिफाई कर पा रही है, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो हमारा प्रयास इसी दिशा में है। एक प्रयास और भी आप लोगों के लिए किया गया है, PT इनसाइट नाम से एक सीरीज चलाई जा रही है, जिसमें आपको PT फैक्ट के कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक को कवर किया जाएगा। यह मंथली आएगा, जैसे नवंबर का टॉप फिफ्टी, फिफ्टी टॉपिक होगा। आप इसको बिल्कुल फ्री है, तो सभी लोग डाउनलोड कर लीजिए yukti IAS ऐप को। लिंक आपको कमेंट सेक्शन बॉक्स और टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है, आप जाके वहां से कर सकते हैं या डायरेक्ट हमारी टेक्निकल टीम को कॉल कर सकते हैं। आपको मंथ वाइज या टॉप फिफ्टी करंट दिया जाएगा, जिसमें उसके करंट प्लस स्टैटिक्स पार्ट्स को भी कवर किया गया। बहुत ही बेहतर प्लान, इसका पीडीएफ आप लोगों को शेयर किया गया है। नहीं तो yukti IAS ऐप डाउनलोड करके उसके फ्री मटेरियल सेगमेंट में जाइएगा। फ्री मटेरियल सेगमेंट में आपको वहाँ पर PT इनसाइट नाम से आपको एक फोल्डर मिलेगा, उस फोल्डर में मंथ वाइज आपको अपडेट होते जाएंगे, ठीक है। तो उसे आप लोग ज़रूर देखिए, वॉच कीजिए। PT के लिए वो इम्पोर्टेंट हो जाएगा। मेंस के लिए आप लोगों को मैगजीन प्रोग्राम चलाया जा रहा है, साथ ही साथ क्लासेज अवेलेबल होंगी अब लगातार। साथ ही साथ टेस्ट सीरीज हम लोग प्लान कर रहे हैं चौदह जनवरी से आपको, जिसमें N C E R T, N C E R T subjective test, sectional test और आपको फुल लेंथ टेस्ट के साथ प्रीवियस ईयर टेस्ट भी आपको होंगे। तो यह कुल पैकेज होगा जिसमें आपको 14 जनवरी को एक स्कॉलरशिप प्रोग्राम रखा जाएगा, जिसमें सेलेक्टेड स्टूडेंट को, कुछ स्टूडेंट को फ्री रखा जाएगा, उसके लिए पूरे पैकेज फ्री होंगे, कुछ के लिए डिस्काउंट के साथ, और जो रेस्ट बच जाएंगे उनके लिए पेमेंट उनको करना होगा। तो 14 जनवरी का हम लोग वेट करते हैं, तब तक सारे मॉड्यूल आप लोगों को उपलब्ध करा दिया जाएगा। जितने भी दोस्त हैं आपके सर्किल में, सहपाठी, सभी को बताइएगा। हम लोग बहुत बड़े बड़े प्लान पर 50 लाख का स्कॉलरशिप आप लोगों को उपलब्ध कराएंगे। इसी संदर्भ में चीज़ों को हम लोग आगे बात करेंगे। चलिए आगे हम बात करते हैं। चलिए PT फैक्ट में आपको सबसे पहले आज एक केस स्टडी पढ़नी है। <clears throat> मैं बार बार आप लोगों को बोलता हूँ, पद के साथ दायित्व का बोध भी बढ़ता जाता है या उत्तरदायित्व का दायरा भी बढ़ता जाता है। मैं लगातार बोलता हूँ, आप सार्वजनिक मंचों पर जब आप जाते हैं, आप पद और पद अपने पद और प्रतिष्ठा के अनुसार व्यवहार करते हैं। आपके अंदर क्या चल रहा है, कि, किस प्रकार के वैचारिक मत है, आपके निजी मत कैसे है, वो सार्वजनिक मंचों पर नहीं बयान किए जाते हैं। यह इम्पोर्टेंट फैक्टर है एक प्रशासन में प्रशासन में कार्य करने वाले राजनीतिक कार्यपालिका के, एक प्रशासनिक कार्यपालिका का, ठीक है ना। सारे चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिएगा। अगर इन चीज़ों को आप समझ नहीं पाइएगा तो केस स्टडी से आपको चीज़ें समझनी होंगी कि हम एग्ज़ाम में कैसे चीज़ों को कवर कर सकते हैं, इंटरव्यू में कैसे इंटरव्यू पैनल को जवाब दे सकते हैं। देखिए एक मामला फिर से आया है, द्रमुक सांसद जो है बिगड़े बोल है, हिंदी पट्टी के राज्यों को कहा गोमूत्र वाला राज्य। कभी गरीब आपको गरीबी को संदर्भ में दिखाने के लिए उत्तर भारतीय राज्यों को क्या बोला गया था, बीमारू राज्य, बीमारू राज्य बोला गया था, याद है आप लोगों को। इसी प्रकार से बहुत सी चीज़ें बोली जाती है कभी कभी। गोमूत्र राज्य अर्थात यह कहने का अर्थ है कि इनके विचार में निजी संदर्भ में बातें थी कि जो राज्य में अगर भाजपा की सरकार आएगी, ठीक है ना, भाजपा की सरकार आएगी वो, वो गोमूत्र वाले राज्य होगा। साउथ में इनकी सरकार नहीं है तो वहाँ पर गोमूत्र राज्य नहीं है, क्योंकि भाजपा कमोवेश गाय के संदर्भ में थोड़ा सा चीज़ों को मॉडरेट करती है, तो इसके लिए वो राज्य के संदर्भ में बातें कर रही है। यहाँ पर समझने का प्रयास है यह क्यों जरूरी है, क्या यह कॉन्सेप्ट आपके प्रश्न एग्जाम में पूछ सकता है? बिल्कुल आपसे पूछ सकता है कि दायित्व के साथ, दायित्व बढ़ते दायित्व के साथ आपके नैतिक जीवन में भी और सार्वजनिक जीवन में भी आपको दायित्व बोध का परिचय देना होता है। यह आपके एथिक्स पेपर वाले पेपर में पूछ सकता है और खासकर इंटरव्यू के पैनल के द्वारा इस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। क्लियर है?
तो हालांकि देखिए यहाँ पर बात है कि जो सांसद जो है, ये अगर कोई व्यक्ति विशेष होता, आम व्यक्ति विशेष होता तो इनकी बातों को उतनी सजगता से नहीं देखी जाती, पर एक सांसद के तौर पर, जनप्रतिनिधि के तौर पर चुनकर आए हैं संसद में और आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं हजारों लाखों भीड़ों को, और इससे प्रभावित होता है। जैसे स्टालिन का मुद्दा कुछ दिन पहले ही था, तो देखिए ध्यान रखिएगा, स्टालिन का जो बेट जो मुद्दा उठा उठा था वो भी चर्चा परिचर्चा का विषय था। अब क्षेत्रीय भेदभाव के अपने सोच में बेहिचक सांसद रखते हुए हिंदी पट्टी राज्यों को गोमूत्र वाले राज्य की संज्ञा दी है। अब है कि वो क्यों कर रहे हैं कि वो दक्षिण राज्यों में भाजपा के कमजोर प्रदर्शन का मखौल उड़ाते हैं, अरे मजाक कर रहे हैं कि दक्षिण भारत में उनकी सत्ता नहीं आ सकती है। तो यहाँ पर कल मैं प्रधानमंत्री के उस कोटेशन को कोट करूंगा जहां पर उनके द्वारा यह बोला गया है ना, संयम बरता जाए, जो भी जीत दर्ज की गई है संयम बरता जाए और अपने कार्य को ज़्यादा तहज्जुब दे। इसलिए आपको लगातार आप देखने को मिलता होगा जो मोदी विरोधी विचारधारा है या जो वर्तमान सरकार की विचारधारा, उससे जो मेल नहीं खा रहे हैं लोग, वो इसी प्रकार के बयानबाजियां करके थोड़ा सा मॉडरेट करना चाहते हैं जनता को। तो आपको इस प्रकार से राजनीतिक रूप से तो चीज़ों को नहीं देखना चाहिए, पर प्रशासनिक संदर्भ में आप एक प्रशासन के जुड़े हुए व्यक्ति विशेष विशेष बनिएगा, राजनीतिक प्रतिष्ठा, राजनीतिक अवसर के संदर्भ में चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिए। कोई राजनीतिक सांसद या विधायक क्या किस हद तक गुजर सकता है कि बहुत से बहुसंख्यक वर्गों के लोगों की भावनाओं तक को खेल देगा और उसके बाद केवल एक एक्स पोस्ट पर कर देगा, अर्थात ट्विटर जो पहले हुआ करता था उस पर केवल माफ़ी मांग लेने से माफ़ी मांग लेने से क्या इन चीज़ों की भावनाओं को पुनः वापसी की जा सकती है? यह सबसे इम्पोर्टेंट है। इसलिए मैं लगातार बोलता रहा हूँ शुरुआत से अब तक कि सांसदों पर हेट स्पीच के मामले वाले में कठोर से कठोर मामले की सजगदी होनी चाहिए। उसके लिए बातें हैं कि कुछ चीज़ों को, जैसे हम आचार संहिता को लागू किए थे एक न्यूनतम सहमति के आधार पर सभी राजनीतिक पार्टियों ने किया था, तो इसी प्रकार से हेट स्पीच के मामले में भी सभी राजनीतिक पार्टियों को आज न कल इस पर निर्णय लेना होगा, क्योंकि सीमा बढ़ गई है। आज मान लीजिए भाजपा भाजपा केंद्र में है या सत्ता में है तो ये बातें आ रही है। जब यह व्यक्ति विशेष या पार्टी या तो और भी पार्टियां जो विपक्ष में वो सत्ता में आएगी तो अन्य पार्टियां भी इसके विमुख में ये बातें करेंगी। तो इस प्रकार से कुल मिलाकर क्या होता है, लोकतंत्र में जो आदर्श भावनाएं हैं वो प्रभावित होती हैं। तो यह इम्पोर्टेंट फैक्टर के तौर पर काम करेगा, तो इसलिए यह चीज़ें होनी चाहिए। तो आपसे प्रश्न पूछेगा इस प्रकार की घटनाओं को रोकने के लिए क्या प्रयास किए जा सकते हैं, तो दो तीन प्रयास तो आप लगे हाथ बता दीजिएगा। पहला तो हेट स्पीच के मामले में आम सहमति राजनीतिक पार्टियों को होनी चाहिए, जैसे आचार, आज जो चुनाव में आचार संहिता होता उसी प्रकार से, क्योंकि न्यूनतम तो निर्देश दिशा निर्देश होने चाहिए। अगर किसी व्यक्ति सांसद या विधायक पर बार-बार हेट स्पीच के मामले देखने को मिल रहा है तो उनकी अयोग्यता से संबंधित प्रश्न पर विचार करना चाहिए संसद को या उससे संबंधित विधानसभा को, विधानमंडल को। क्लियर है। तीसरा, अगर ऐसे, ऐसी प्रक्रिया में जब अयोग्यता के मामले में जब ये मामला आ जाता है पुनः उनका निर्वाचन और फिर भी उनका हेट स्पीच मामला नहीं रुकता है, तो ध्यान रखिए उन पर कानूनी कार्रवाई जरूर होनी चाहिए, सख्त कानूनी कार्रवाई होनी, क्योंकि एक, एक जो टोकरी में रखा सड़ा हुआ टमाटर है ना, पूरे टमाटर को, टोकरी के पूरे टमाटर को सड़ा देगा। कहने का अर्थ है मौलिक विचारों में पतन का अर्थ है पूरे समाज का पतन होना। इस चीज़ को समझिएगा। तो स्टेप बाय स्टेप हम लोग क्या कर सकते हैं, सख्त कार्रवाई की ओर बढ़ सकते हैं। आप इस प्रकार के कॉन्सेप्ट को बताइएगा, कहीं भी पूछे तो आप इन चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिए। चलिए आगे हम बात करेंगे। एक निशान एक प्रधान एक विधान सिर्फ नारा नहीं है, अमित शाह जी के द्वारा बताया गया। हालांकि यह 370 के और 35 ए के मामले में जो आया है, संसद के पटल पर चर्चा हो रही है, आरक्षण संशोधन विधेयक में जो बातें चल रही हैं उस पर चर्चा पर चर्चा हो रही है। हालांकि एक तरफ माननीय माननीय न्यायालय में भी इस पर संबंधित रिट दायर किया हुआ है, तो विचार हम बाद में करेंगे, पर ध्यान रखिएगा मामला यह एक विधान एक जो प्रधान एक विधान की बात होती है, एक निशान एक प्रधान एक विधान की बात होती है, यह बहुत ज़रूरी है भारत जैसे आपको विविधताओं वाले देश के लिए। जम्मू कश्मीर का जम्मू कश्मीर का विलय भारत में किस स्थिति में हुआ सभी को पता है। बहुत से यथास्थिति लाभ लाभ लिए गए, पर क्या कालांतर तक यही स्थिति बनी रहनी चाहिए कि आप किसी ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में आपके द्वारा जो जो सेशन ऑफ पावर किया गया था उसी को बेस बनाकर हमेशा आप उस क्षेत्र को भारत के अन्य क्षेत्रों के साथ अलग रखना चाहते हैं, अलग भावनाओं के साथ रखना चाहते हैं, तो यह बिल्कुल निराधार विकल्प देता है। जब आप एक राष्ट्र के तौर पर जन्म लेना चाहते हैं तो आपकी विविधताओं में एकता के संदर्भ झलकने चाहिए। इसी के संदर्भ में एक विधान, एक निशान, एक प्रधान, एक विधान आपको 1950 से यह नारा देखने को मिला था, जो आपको जो आपको।
श्यामा प्रसाद मुखर्जी के के बलिदान के संदर्भ में देखने को मिलता है। 1950 से वो अपने इस, इस जो नारे को लगातार चलाते आए थे, बाद में 370 हटा 2019 में। ये सब मामले आपको ध्यान में रखने हैं। और जम्मू कश्मीर में लगातार बोला था, कुछ दिन पहले भी, कल भी मैं शायद बोला था कि जम्मू कश्मीर के लाल चौक का जाके इतिहास देखिए, वर्तमान में कैसे बदलाव आया है, विकास के मानक कैसे तय हुए। राजनीति अलग बात है और राजनीति के माध्यम से लोगों का विकास होना उस संदर्भ में दोनों अपोजिट डायरेक्शन में कार्य करने वाला है कि लोगों के हित किस राजनीतिकरण से बढ़ रहा है और राजनीति से लोगों का हरास किस तरीके से हो रहा है। वही 2019 से पहले, 2019 से पहले आपको जम्मू कश्मीर की स्थिति जाके देखिएगा, वर्तमान में जम्मू स्टेटस क्या है, कोई विवाद यहाँ पर बातें की गई हैं, आपको तृणमूल कांग्रेस के कोई सांसद है उनके द्वारा यह बातें की गई, मैं अभी नहीं देख रहा हूँ कि उसमें उनके द्वारा बोला गया कि राज्य है ना, केंद्र शासित प्रदेश स्टेटस प्राप्त करना करना चाहता है राज्य का, ठीक है, और पर जम्मू कश्मीर के मामले में राज्य का, राज्य का गठन केंद्र सरकार केंद्र शासित प्रदेश के रूप में पुनर्गठन किया गया। तो यहाँ पर यह प्रक्रिया उलट प्रतीत होती है और राजनीति से प्रभावित दिखती है। पर मैं इसके आधार पर यह बात बोलता हूँ, यह इम्पोर्टेंट नहीं है कि राज्य का स्टेटस क्या है, स्थिति क्या है, इम्पोर्टेंट यह है कि उस राज्य में निवास करने वाले व्यक्ति विशेष या व्यक्ति समूहों को कितनी समान धारा से उठाते हुए विकसित विचारधाराओं में परिवर्तित किया गया, इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे डेवलप किया गया, उसके स्तर कैसे हैं, मानक कैसे हैं, जीवन के समान स्तर कैसे हैं, यह इम्पोर्टेंट हो जाता है। राज्य कैसे दायित्व के साथ निर्वहन कर रही उन राज्यों में, राज्य की जनताओं में। अब इसका एग्जाम्पल आप यहाँ से समझिएगा। आप देखते होंगे कि गोवा का नाम सुनते हैं आप, सबसे छोटा गोवा है राज्यों में, अब माने तो, तो गोवा का जो आर्थिक रहन सहन है, सामाजिक रहन सहन है और जो उसका विकास पद्धति है, क्या अन्य राज्यों की तुलना में वो अलग है या विस्तृत आपको देखने को मिलता है? तो क्या गोवा बड़े राज्य का गठन का मांग कर दे? ठीक है, एक कॉन्सेप्ट देखिएगा। दूसरा, केंद्र शासित प्रदेश आप चंडीगढ़ को जाके पढ़िएगा, चंडीगढ़ को जाके चंडीगढ़ का इतिहास आप गूगल पर देखिएगा, उसका प्रति व्यक्ति आय देखिएगा, क्या उसके जनता को केंद्र राज्य के दर्जा दे देने से क्या उसके केंद्र प्रति व्यक्ति आय में कोई परिवर्तन होगा?
हाँ, यह बात हो सकता है राज्य का स्टेटस, स्टेटस मिलने पर उसकी अपनी राजनीतिक कार्य, अपनी राजनीतिक संरचना होगी, विधानमंडल होंगे, विधानसभा, विधान परिषद हो जाएंगी, राजनीतिक विधायकों की संख्या बढ़ेगी, राज्य केंद्रित होकर और भी योजनाओं को विस्तृत रूप से लागू कर सकता है। पर यह एक कारक हो सकता है, एकमात्र कारक नहीं हो सकता है कि अगर किसी राज्य का विकास करना है, किसी राज्य की समस्याओं का समाधान करना है तो केंद्र शासित प्रदेश से उसे उठाकर राज्य का दर्जा दे दो। यह बिल्कुल कार-, एक कारक हो सकता है, यह एकमात्र कारक नहीं है। मैं जो बात बोल रहा हूँ उसको याद रखिएगा। जब भी आपसे इस प्रकार के टॉपिक से प्रश्न पूछेगा तो साफ एक शब्दों में बोलिएगा, सर यह एकमात्र कारक नहीं है, ये कारक हो सकता है कि केंद्र शासित प्रदेश जो है का राज्य का दर्जा दिया जाए तो उसके विकास के मानक तीव्र हो सकती है, पर यह बिल्कुल भी निराधार विचारधारा है कि किसी केंद्र शासित प्रदेश की जनता का जो जीवन शैली है वो विकसित नहीं हो सकता या उसके लिए उसके इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं हो सकते। तो इस, इस कॉन्सेप्ट को याद रखिएगा। चलिए आगे हम बात करते हैं। अगर समझ रहे होंगे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कैसे चीज़ों को लगता है। अब देखिए, म्यांमार के गरीबों के किडनी खरीदने का आरोप लगा है अपोलो अस्पताल पर। तो अभी वर्तमान में जो भी चीज़ें हैं, बाद में जो भी न्यूज आएगी उसको हम लोग देखेंगे, चर्चा करेंगे। एक PT फैक्ट के तौर पर याद रखिएगा, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है। संस्कृति भाषा हमारी, संस्कृत भाषा हमारी संस्कृति की पहचान है और देश का जो देश का जो, जो प्रगति का आधार भी है। यह 2018 से 23 तक के विश्वविद्यालय जो है उसमें आपको मुख्य अतिथि के तौर पर गए थे लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय के प्रथम दीक्षांत समारोह में। ध्यान रखिएगा, आपको यहाँ पर किन किन चीज़ों का पढ़ाई कराया जाता है, वेद, दर्शन, साहित्य, ज्योतिष, वास्तुशास्त्र, साहित्य, धर्मशास्त्र, योग सहित विभिन्न विषयों पर पीजी आप लोगों को कराया जाता है। अंशकालीन डिप्लोमा दिया जाता है। लगभग चार हज़ार, चार हज़ार चार सौ तेईस छात्रों को उपाधियां दी गई। 2018 से लेकर 23 तक के बच्चों को दिया गया था। ध्यान रखिएगा, PT फैक्ट के तौर पर आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। देखिए, यूपीएससी के जीएस पेपर 2 द्विपक्षीय संबंध में केन्या के भारत के संबंधों में जो नए स्वरूप देखने को मिले उससे संबंधित टॉपिक आपका आता है। देखिए, बहुत सी बातें यहाँ की गई है, दोनों एक दूसरे से 1911 से जुड़े हुए। 1911 से हमारा इतिहास है केन्या और भारत का। भारत के पहला व्यक्ति वहाँ गया था 1911 में, आ, उसके बाद अपना वो द्वितीय भारत, द्वितीय स्थल समझता है, एक भारत और दूसरा केन्या। ये सब बातें की गई है। केन्या के राष्ट्रपति विलियम रूतो भारत की यात्रा पर हैं। आपको नरेंद्र मोदी से, हमारे देश के प्रधानमंत्री से हैदराबाद हाउस दिल्ली में मिलते हैं। उसके बाद दोनों के औपनिवेशिक ताकत जो थे उसका मुकाबला के संदर्भ में जो इतिहास साझा करते हैं वो साझा इतिहास है, भविष्य है, क्योंकि कॉलोनी हम लोग ब्रिटिश कॉलोनियन थे। भारत में केन्या इस बात से एक मत है कि आतंकवाद मानवता का सबसे बड़ा गंभीर चुनौती है, तो आतंकवाद के मुद्दे पर दोनों साथ दिखते हैं।
आगे हम बात करेंगे तो केनिया अपना दूसरा घर मानने वाले भारतीय मूल के अस्सी हज़ार लोग हमारे संबंधों को बड़ी ताकत देता है। इन जो हम लोग प्रवासी भारतीय कॉन्सेप्ट लेकर चलते उसमें सहयोग करता है। केनिया से मिल रहे समर्थन और उसके सांस्कृतिक आदान प्रदान समझौते के लिए हस्ताक्षर किए गए हैं। निकटता लाई जाएगी और दोनों देश के बीच मेरीटाइम सहयोग अर्थात समुद्री मेरीटाइम आपको सहयोग किया जाएगा। हिंद प्रशांत महासागर में सहयोग किए, तो ये सब पॉइंट आप लोग याद रखिए किन किन मुद्दों पर दो, दोनों देश सहमति व्यक्त किए हैं। अब कृषि आधारित अर्थव्यवस्था के लिए भारतीय जो भारतीय इंफ्रास्ट्रक्चर है, भारतीय जो आइडियोलॉजी है, उसको केनिया के साथ साझा किया जाएगा उनके विकास के लिए। डिजिटल डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देने के लिए भारत सहयोग करेगा केनिया के साथ। अच्छे ऊर्जा क्षेत्र में बढ़ावा देने दोनों देश सहयोग बढ़ाएंगे। भारत कृषि आधुनिकीकरण के लिए केन्या को लगभग 25 crore dollar line of credit दिया है, अर्थात न्यूनतम को न्यूनतम निवे उसको क्या कहते हैं हम लोग, सॉरी कभी कभी मुझसे भी मिस हो जाता है माइंड से, आप लोग सुनते हो ना, पेट में है और जुबान पर नहीं आया। हाँ चलिए, लाइन ऑफ क्रेडिट के तौर पर हम 25 करोड़ डॉलर दिए, जिसमें आपको केनिया के जो कृषि इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको आधुनिकीकरण करने में भारत सहयोग करेगा और इन सब चीज़ों को लेकर आगे बढ़ेगा। केनिया के ग्लोबल जो अलायंस है उसमें शामिल करने की इच्छा व्यक्त की है, तो भा-, भारत सरकार ने उसका क्या किया है, तो स्वागत भी किया है। आगे बात है ग्लोबल साउथ में दोनों देशों के दोनों देश के नेतृत्व करने के लिए उन्हें बधाई देते हैं। अफ्रीकी यूनियन को शामिल किया गया, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ, तो केनिया के जो राष्ट्रपति है भारतीय प्रधानमंत्री को क्या कहते हैं, बधाई देते हैं। ये सब बातें हुई। उन्नीस सौ ग्यारह में पहली बार कोई भारतीय केनिया पहुंचा था, उसके बाद भारतीय केनिया रिश्ते बदले हैं, बेहतर संबंध हुए। तो ये सब बातें आप लोग को ध्यान रखिए भारत केनिया संबंध के संदर्भ में, ठीक है। अब PT फैक्ट के तौर पे एक चीज़ और याद रखिएगा, 2024 के भारत जारी किया हज नीति, जिसमें महिलाओं को बढ़ते सैंतालीस प्रतिशत महिलाएं थी पिछले हज, हज में, इस बार भी संख्या बढ़ने की है। इसका प्रमुख है तैंतालीस से अधिक महिलाएं बिना मेहरम पुरुष के अभिभावक वार्षिक यात्रा। याद रखिएगा मेहरम शब्द यूज हुआ है, तो आप इसे कमेंट सेक्शन में बताइएगा विस्तृत रूप से मेहरम किस रूप से जाना जाता है हज यात्रा के दौरान। चलिए आगे हम बात करेंगे PT फैक्ट के तौर पे इसे देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, देश में पुलिस बल में लगभग ग्यारह पॉइंट सेवन प्रतिशत महिलाएं हैं, जिसे बढ़ाकर तैंतीस प्रतिशत करने का आग्रह किया गया है केंद्र सरकार के द्वारा विभिन्न राज्यों में। ध्यान रखिएगा, गृह मंत्रालय ने दो हज़ार चौदह, पंद्रह, उन्नीस, इक्कीस और बाईस के सभी राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासन में पुलिस प्रतिनिधित्व महिला प्रतिनिधित्व तैंतीस प्रतिशत को सलाह जारी की है। अर्थात कहने का मतलब है जल्द ही वैकेंसी इस क्षेत्र में आएगी।
तो आप एक्टिव हो जाइएगा। अभी वर्तमान में लगभग देश में ग्यारह पॉइंट जो देश में की पुलिस बलों की महज ग्यारह पॉइंट सेवन प्रतिशत आपको महिलाएं। तो एक PT फैक्ट आप लोग बताइए, किस राज्य में महिलाओं पुलिस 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 प्रशासन महिलाओं की संख्या अधिक है, उस राज्य का नाम बताइएगा, कितना प्रतिशत उस राज्य में महिला पुलिसकर्मी है। तो ये सब आंकड़े मैं पहले भी दिया हूँ, कुछ एक महीना पहले ये सब आंकड़े दिया था, तो आप लोग PT फैक्ट में बताइएगा। नहीं मिलेगा तो गूगल सर्च कीजिएगा, पर दीजिएगा जरूर, इससे आपका इंटरनल डेवलपमेंट होगा। अब है सभी राज्यों में आपको जो हेड रिक्त कांस्टेबल और उप निरीक्षक पदों की पुनरावृत्ति के लिए क्या क्या अतिरिक्त और कांस्टेबल और उप निरीक्षक पदों को सृजित करने की बात की है। प्रत्येक थाने में तीन महिला उप निरीक्षक और दस महिला कांस्टेबल होनी चाहिए, तो ही जाके हम जो कॉन्सेप्ट लेके चल रहे हैं क्या चौबीस घंटे महिला हेल्प डेस्क का, वो पूरा हो पाएगा। वहीं मनरेगा के लिए क्या हुआ, दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए अतिरिक्त दस हज़ार करोड़ आवंटित किए गए हैं। तो साठ हज़ार करोड़ पहले थे, अब ये दस हज़ार तो सत्तर हज़ार करोड़ आवंटित हो चुके हैं मनरेगा। ये सब PT फैक्ट है, ठीक है ना। अच्छे से इसको कवर कीजिएगा, कवर कीजिएगा। और देखिए यूपीएससी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे ही आप लोग अच्छे तरीके से कीजिएगा। इस बार एग्जाम में फिर देखने को मिल जाएगा, वो यूपीएससी का हो या बीपीएससी, यूपीपीसीएस कहीं भी हो, मेंस में आपको इससे टॉपिक रिलेटेड मिलेंगे। जहां पर यूपीएससी के जीएस पेपर टू एंड थ्री कार्बन सरकार की नीतियां, जलवायु परिवर्तन संबंधी मुद्दे से जुड़ा हुआ टॉपिक होगा, आपसे टैली करता है। तो आप स्टेट पीसीएस वाले जितने अभ्यर्थी हैं आप अपने सिलेबस से टैली कराएंगे। अब देखिए क्या है मामला, भारत पिछले साल कार्बन उत्सर्जन में वैश्विक औसत से आधा रहा है। आंकड़े आए हैं, भारत में प्रति व्यक्ति कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन बाईस जो दो हज़ार बाईस में लगभग पाँच प्रतिशत बढ़कर दो टन तक पहुंच गया, फिर भी यह अब तक के वैश्विक औसत से आधे से कम है। ध्यान रखिएगा, यह रिपोर्ट ग्लोबल अंतर्राष्ट्रीय जो वैज्ञानिकों का एक समूह है ग्लोबल कार्बन प्रोजेक्ट द्वारा जारी किया गया, तो इसे ध्यान रखिएगा, ग्लोबल कार्बन प्रोजेक्ट। उसके अनुसार इस रिपोर्ट में अमेरिका प्रति व्यक्ति उत्सर्जन में सबसे पहले है, दूसरा आपको जहां पर चौदह पॉइंट नाइन टन कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू उत्सर्जित किया जाता है। उसके बाद रूस है ग्यारह पॉइंट फोर टन जहां पर उत्सर्जन किया जाता है, जापान आठ पॉइंट फाइव टन, चीन आठ टन, यूरोपीय संघ प्रति व्यक्ति सिक्स पॉइंट टू टन किया जाता है। ध्यान रखिएगा, वैश्विक औसत फोर पॉइंट सेवन टन है। तो ये आंकड़े दिए गए, इसे जरूर आप लोग अपने उत्तर लेखन में शामिल कीजिएगा। इसी अवधि के दौरान कुल कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन एक सौ पंद्रह गीगा टन रहा, जो दुनिया भर के उत्सर्जन कुल चौबीस प्रतिशत है। ध्यान रखिएगा, अमेरिका की बात हो रही है। और सी ओ टू उत्पादन में ये सब आंकड़े दिए गए हैं, आंकड़े को अच्छे से एक बार देख लीजिएगा, आंकड़े के अनुसार काम कीजिएगा। अब है भारत में देखिएगा, दो दो इस सम्मेलन टू जो कॉप ट्वेंटी एट है, आपको संगीता राठौर और जसुमती बेन जेदाबाई परमार जो है वो व्यवहारिक समाधान ढूंढने का प्रयास किए है और कोप ट्वेंटी ट्वेंटी एट सम्मेलन में अपनी बातों को रखी है। बिल क्लिंटन के जो है हेनरी क्लिंटन, उनसे उनसे बातें की गई है, जाके उनसे चीज़ों को साझा किया गया है। वो नीम की पत्तियों और गोमूत्र से इस्तेमाल से जैविक खाद कीटनाशक बनाने की विधि को बताया है वहाँ जाके, लोगों द्वारा इसका सराहा भी गया है। देखिए, हमें प्राकृतिक रूप से अपने संसाधनों का बेहतर प्रबंधन करना होगा। हम कीटनाशकों या अजैविक जो उत्पादन पद्धति है उसको कहीं ना कहीं कम करना होगा, उससे पर्यावरण प्रदूषण होता है और भी चीज़ें उससे कोऑर्डिनेट होती है, तो सबको कम करने का जो प्रयास किया जा रहा है, सभी का साझा प्रयास किया, वहाँ से प्रश्न आपको पूछे जाएंगे। क्लियर है? देखिए न्यूज़ बहुत होता है इसलिए सेलेक्टिव न्यूज़ को मैं करता हूँ, बाकी को टिक कर देता हूँ। देखिए चुनावों के धन बल इस्तेमाल पर अंकुश लगा है इस बार के चुनाव में, तो यहाँ पर आंकड़े दिए गए, इसे PT फैक्ट के तौर पर यूज कर लीजिएगा, ठीक है ना। आंकड़े दिए गए हैं, कितने मिले थे, क्या मिले थे, सभी का आंकड़े दिए गए, उसे आप लोग कवर करिएगा। चलिए आगे हम बात करेंगे गीता महोत्सव आपको सात दिसंबर से होगा अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव, हरियाणा के धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में आयोजित किया जाएगा। और इसका शुभारंभ सत्रह दिसंबर को आपको हमारे उपराष्ट्रपति जो धनखड़ जी हैं उनके द्वारा किया जाएगा, इसे ध्यान रखिएगा। चलिए चंद्रयान थ्री प्रोपेस जो प्रोपल्सन मॉड्यूल है पृथ्वी कक्षा में वापस आ गया, एक नई उपलब्धि फिर से हासिल की चंद्रयान थ्री, जहां पर होप टेस्ट जो हम लोग किए थे, दक्षिणी ध्रुव पर उतरे थे, प्रथम देश था भारत, वहीं पर यह चीज़ें हुई कि जो मॉड्यूल उसको लेकर गया था उसकी पुनः वापसी उसकी कक्षा में करानी थी, तो यह भी हम लोग उपलब्धि हासिल कर लिए। रीजन उसके पीछे, जब हम मानवीय मिशन भेजेंगे चंद्रमा पर तो यह कॉन्सेप्ट हमें प्राप्त करना था, जहां पर अपने यात्रियों को ले जाके चंद्रमा पर उतारना, उसके मॉड्यूल को पुनः वापस अपने कक्षा में लाना, एक महत्वपूर्ण उपलब्धि के तौर पर जाना जाता है मानव मिशन के लिए। यह मिशन भी आपको सफल हुआ। यहाँ पर बहुत सी चीज़ें दी गई हैं जिसे आप लोग देख सकते हैं, जो पृथ्वी कक्षा से लौट आया है, क्योंकि विक्रम लैंडर पर होप टेस्ट में मिली सफलता के बाद ये एक और बड़ी उपलब्धि है। सफल प्रयोग के बाद न केवल नए मिशन की लॉन्च करने बल्कि उसे वापस लाने की क्षमता प्रदर्शित कर दे। अर्थात हम यहाँ से अपने मिशन को भेजेंगे, चंद्रमा पर उतारेंगे, फिर वहाँ से हम आकर भारत के कक्षा में प्रवेश करते हुए भारत क्या करेगा, अपने सेटल पर कहीं भी उतार सकता है अपने भूमि पर। इसे ध्यान रखिएगा। इसके बाद इस तकनीक को डेवलप होने के बाद बहुत सी चीज़ें हुई। जो प्रोपल्सन मॉड्यूल था वो पृथ्वी का चक्कर लगा रहा है। बाईस नवंबर को यह वन पॉइंट फाइव फोर लाख किलोमीटर की दूरी पर थी। इससे पहले विक्रम लैंडर स्लिप मोड में जाने के बाद चालीस सेंटीमीटर उछलकर तीस से चालीस सेंटीमीटर दूर तक एक उछल कर गया, सॉफ्ट लैंडिंग पुनः किया। तो ये चीज़ें जो नए नए टेक नए नए उपलब्धियां हासिल हो रही, आपको यहाँ से PT फैट के तौर पर या तो मेंस में भी आपको साइंस टेक वाले पार्ट में प्रश्न पूछ सकता है, उपलब्धि कैसे भविष्य में भविष्य के मार्गों को प्रशस्त करेगा, भविष्य में जो इसरो का जो लक्ष्य है, मानवीय मिशन है वहाँ पर, फिर उसके बाद नासा का लक्ष्य है, कैसे हम वहाँ पर मानवीय बसावट बढ़ाएंगे, ये सब चीज़ें जो कॉन्सेप्ट आ रहे हैं उसको आप लोग ध्यान रखिएगा। अब इसका चंद्रयान थ्री का मुख्य उद्देश्य क्या था? चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित सॉफ्ट लैंडिंग, रोवर चंद्रमा के घूमते पर हुए प्रदर्शित करना, चंद्रमा की सतह पर वैज्ञानिक प्रयोग को संचालन करना। अब है चंद्रमा चंद्रयान थ्री चौदह जुलाई को भेजा गया था दो आंध्र प्रदेश के हरिकोटा से। अब उसके बाद वो क्या करता है कि तेईस अगस्त को दक्षिणी ध्रुव पर जाता है, सॉफ्ट लैंडिंग करता है। तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस की बात हो रही है, बाईस मत समझ लीजिएगा, इसी साल भेजा गया है। भारत को छोड़कर कोई भी देश दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग नहीं किया है, पहुंचने की तो बहुत दूर की बात है, सॉफ्ट लैंडिंग भारत ने कर लिया है, ठीक है ना। तो यह बहुत बड़ी उपलब्धि है इसरो की, इसरो की, तो इसे ध्यान रखिएगा। अब जो प्रोफेशनल जो प्रोफेशनल जो मॉड्यूल है उसका मुख्य उद्देश्य क्या है? जियोस्टेशनरी ट्रांसफर ऑर्बिट में लैंडर मॉड्यूल के चंद्रमा का अंतिम ध्रुवीय गोलाकार कक्षा तक पहुंचना था, जो सफल रहा। और spectropolarimetry of habitation planet earth को भी संचालित करना था। ये सब कॉन्सेप्ट है जिसे आप लोग समझने का प्रयास कीजिएगा। चलिए आगे हम बात करेंगे, आगे बात करेंगे रेडियो जन कल्याणकारी योजनाओं के बारे में। फिर से लेख आया है, इस पर मैं लगभग चार से पाँच बार लेख कवर किया। इससे संबंधित दो बार मैंने आप लोगों को की पॉइंट अपडेट किया हूँ दैनिक जागरण न्यूज़पेपर एनालिसिस में। तो यह बहुत ही विस्तृत है, वही बातें लिखी है कि जो चीज़ों को समझने का प्रयास किया, अंडरलाइन में सारा कर दिया हूँ, इसे एक बार आप लोग खुद से देख लीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ें दूंगा। भारत ने दी दो दी छोटे देशों को आवाज़, अर्थात संयुक्त अरब अमीरात में जब सत्तर हज़ार से अधिक जलवायु कार्यकर्ता जुटे हुए हैं कोप 28 का सम्मेलन करने के लिए, साथ ही साथ जो पूर्ववर्ती लक्ष्य है, भविष्य उन्मुख लक्ष्य है, सभी पर बातें करने के लिए जो एक मन साझा किया, वहाँ पर ये चीज़ को समझने का प्रयास कीजिएगा कि जो अट्ठाईसवें संस्करण जो हो रहा है वो 30 नवंबर से शुरू होकर 12 दिसंबर को समाप्त होगा। सोलह अलग अलग विषयों पर चर्चा हो रहा है। इसमें पर्यावरण संकट, समाधान के लिए जलवायु वित्त, शिक्षा एवं युवा, नवाचार, लैंगिक समानता, वैज्ञानिक समुद्र, कार्बन बाजार और दक्षता संवर्धन प्रमुख विषय है। तो ध्यान रखिएगा, कुछ बातों को समझने का प्रयास कीजिए। इस सम्मेलन में कोप 28 में सबसे बड़ी उपलब्धि है हानि और क्षतिपूर्ति कोष, जो हम लोग बात लगातार करते थे, लॉस एंड डैमेज फंड का शुभारंभ है। मिस्र के सर शर्म अल शेख में जो गत वर्ष 27 हुआ था, वहाँ पर यह कोष का गठन का प्रस्ताव किया था कि हम क्षतिपूर्ति के लिए बहुत सी चीज़ों को कर सकते हैं। उससे हालांकि फंड की भी बात की गई थी, तो यहाँ पर वो आ, इस बार इसमें पैसे ट्रांसफ़र किए गए हैं, जिस पर मैंने आप लोगों को PT इनसाइट में न्यूज़ भी दिया है। ध्यान रखिएगा, इन सब चीज़ों को कवर करने का प्रयास कीजिएगा। क्षति और डैमेज के अंतर्गत जलवायु परिवर्तन उत्पादकतों को नए नुकसान आकलन के लिए आपको दिशा निर्देश दिए जाएंगे। ये सब बातें साथ में चलते चलते आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर अस्थायी रूप से विश्व बैंक को इसकी निगरानी सौंपी गई है। 2007 में संयुक्त राष्ट्र के हानि और क्षतिपूर्ति जो सिद्धांत वाली बाली कार्य योजना के जरिए संज्ञान लिया गया था। हालांकि 2015 में पेरिस समझौते द्वारा सिर्फ आह्वान किया था, जो 2027 में रूपरेखा तैयार की गई और फाइनली अब है कि इस पर कार्य होगा। अब ध्यान रखिएगा, हानि और जल क्षतिपूर्ति सिद्धांत पर जलवायु मुआवजा बांटने के लिए 2030 तक पाँच सौ अस्सी डॉलर की जरूरत है, ध्यान रखिएगा। फिर इसके साथ महिलाओं के जलवायु न्याय के लिए बात की है, gender responsive just transition and climate action partnership को मंजूरी मिली है। इसे चौंसठ देशों ने मान्यता दी। इस समझौते के अंतर्गत जस्ट ट्रांजिशन जो है परंपरागत अर्थव्यवस्था के तहत हरित अर्थ क्षेत्र की ओर पर्यावरण अनुकूल सहज रूपांतरण के लक्ष्य को प्राप्त करना, जेंडर बजटिंग को प्राथमिकता देना ताकि उनके हित पूर्ति हो सके, उनके हित जो विकास के मानक तय किए जा रहे हैं, महिलाओं के लिए सशक्तिकरण का जो मार्ग ढूंढा जा रहा है वो बाधा ना हो। अंतर्राष्ट्रीय जो श्रम संगठन आईएलओ के मुताबिक 1.2 अरब आजीविकाएं जलवायु संकट के कारण मुश्किलों में पड़ी हुई, यह भी बातें ध्यान रखनी है। 2 दिसंबर 2023 को जलवायु स्वास्थ्य एवं जो संयुक्त अरब अमीरात द्वारा घोषणा जारी किया गया, भारत इससे व्यवहारिक अव्यवहारिक बताते हुए इसे समझौते में दस्तखत नहीं किया, क्योंकि जो सीएफसी पर समझौता हो रहा था, शीतलन स्वास्थ्य जो कूलिंग सिस्टम होता है स्वास्थ्य क्षेत्र पर प्रभाव डालेगा। भारत जैसे दूर दराज वाले क्षेत्रों में कैसे कूलिंग सिस्टम के बिना हम स्वास्थ्य सेवाओं की पूर्ति करेंगे। हमें मान लीजिए किसी प्रकार का टीका ले जाना है तो उसके लिए कूलिंग की आवश्यकता है, और भी चीज़ें हैं। तो यह कहीं ना कहीं अव्यवहारिक था, इसलिए भारत इस पर सहमति नहीं व्यक्त किया और अविकसित विकासशील छोटे देशों के स्वास्थ्य आवश्यकताओं को पूरा करने में बाधा होता, इसलिए यह कॉन्सेप्ट पर भारत इस पर सहयोग नहीं किया। वहीं हम दूरस्थ सेवाओं पर जाते तो दवाओं की शीतलन सेवाओं प्रभावित होता था, फ्रीजिंग का जो कॉन्सेप्ट है तो वो भी कहीं ना कहीं प्रभावित होता है। दो हज़ार भारत ने 2030 तक अक्षय ऊर्जा उत्पादन क्षमता तीन गुना वृद्धि से जुड़े सहमति पर भी खुद को अलग रखा, क्योंकि भारत पहले ही अपनी घोषणा बता चुका है। 500 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा लक्ष्य को उसने जता, जता चुका है, कुछ की लक्ष्य तो प्राप्ति हो भी चुकी है, इसलिए भारत अपने लक्ष्य के पहले से ही तय कर रखा था, इसलिए इसमें नहीं जुड़ा। वहीं पुराने वादों में अमल जरूरी है। संयुक्त राष्ट्र के जलवायु सम्मेलन में इसके लिए पेरिस समझौते की जो बातें की अंतर्गत ग्लोबल स्टॉक टेक जैसे जीएसटी व्यवस्था अस्तित्व में आई थी, उस पर कार्य करने की बात की गई। ये सब बातें होते हुए आगे बढ़ता है। अब भारत ग्लोबल वार्मिंग के योगदान बहुत कम है, दुनिया की आबादी का सत्रह प्रतिशत भारत में रहता है, पर उसके बावजूद ग्रीन हाउस गैसों को उत्सर्जन हमारा योगदान बहुत कम है। भारत, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका समेत कई देश प्रति व्यक्ति कार्बन उत्सर्जन के मामले में अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, यूरोपीय संघ के पीछे है। फिर भी सारा ठिकरा है इन विकासशील देशों पर फोड़ा जाता है। यही बातें विवाद का कारण बनती है कि हम जलवायु परिवर्तन के मुद्दे पर आम सहमति नहीं बना पाते। सीधा सा एक कॉन्सेप्ट है, जो विकसित राष्ट्र है हो चुके हैं उनको अधिक दायित्व लेना चाहिए, क्योंकि वो बिना प्रकार प्राकृतिक संसाधनों का दोहन किए बिना वो अमीर नहीं हुए होंगे, विकसित नहीं हुए होंगे। उनको अपनी नैतिक जिम्मेवारी सुननी और विकासशील राष्ट्रों को उनको सहयोग करना होगा। यहाँ पर भारत, चीन जैसे जो अर्थव्यवस्था है जो बढ़ रही है उसको इस धारणा से नहीं देखना है कि वो आपका प्रतिद्वंदी बनेगा कुछ दिनों के बाद, वो आप विकास दीजिएगा उसके लिए। कुल मिलाकर बात यहाँ समझने का बात यह है कि आप है ना विकासशील और विकसित देश के तौर पर जब जलवायु परिवर्तन को देखिएगा तो एक समय के बाद जलवायु परिवर्तन आपके हाथ की जो समस्या है उससे बाहर निकल जाएगी, वो प्रकृति अनुसार हो जाएगी। और प्रकृति जब हिसाब करती है तो वहाँ पर अमीर और गरीब, विकसित अल्प विकसित, विकासशील राष्ट्र का चयन नहीं करेगी, वो सीधा सीधा अटैक करेगी। इसका परिणाम आप अमेरिका भी भोगता है। जब अमेरिका में ही एक समय पर एक तरफ ठंड होगा पूरा, एक तरफ गर्मी होगा पूरा, अमेरिका का ही बात मैं कर रहा हूँ केवल, तो दूसरे देश को तो छोड़ दीजिए। अभी ब्रिटेन का मामला था जहाँ बहुत गर्मी हुई तो लोग बीच पर आ गए थे और बहुत सी चीज़ें हुई थी कोरोना से पहले आप देखे होंगे। तो ये सब मामला आपको देखना होगा, समझना होगा कि इस मुद्दे पर हमको कम से कम आम सहमति व्यक्त करनी होगी। जैसे युद्ध के समय, जैसे यूक्रेन के मामले में सभी राष्ट्र कैसे एकजुट हो गए, दो गुट में पूरा ध्रुव बट गया। तो यहाँ पर जब हो सकता है, या इजराइल और हमास के मामले में जब विश्व दो धारा में बढ़ सकता है और दोनों एक दूसरे का सहयोग कर रहे हैं, उनका अपने अपने हित हो सकते हैं, पर सहयोग तो कर रहे हैं ना। आपको भी जलवायु परिवर्तन में ऐसे ही युद्ध जैसी स्थिति को कायम करनी होगी। समझना होगा कि यह प्रकृति के साथ जो हम लोगों ने हनन किया, प्रकृति हनन किया, शोषण किया उसके संसाधनों का, उसकी पूर्ति के लिए हमें युद्ध स्तर पर कार्य करना होगा। यहाँ पर विकसित और विकासशील राष्ट्रों का कॉन्सेप्ट हटाना होगा, नहीं तो समस्या इतर हो जाएगी, हमारे हाथ से निकल जाएगी और हम बेवजह हमारी जो आम जनता वो प्रभावित होगी। विश्व के सभी जनताओं की बात हो रही है।
अब ऐसा थोड़ी है कि प्रकृति जो है वो अमेरिका को छोड़ देगी, यूरोप को छोड़ देगी और अफ्रीकन कंट्री को और इंडियन कॉन्टिनेंट के कंट्री को प्रभावित करेगी, एकदम बिल्कुल नहीं है। जितना असर यहाँ होगा उतना असर यहाँ ही होगा। जिसका जलवायु परिवर्तन के मामले हाल ही में एक रिपोर्ट आया था जहाँ पर भारत में सूखा और बाढ़ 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 की संख्या इस बार देखने को मिली है। ये सब समस्या सभी राष्ट्रों में है, इसे समझने की आवश्यकता है। क्या सोच रहे हैं अरब राष्ट्र, सोच रहे हैं कि हम बहुत तेल निकाल लेंगे तो हम रहीसी वाली ज़िंदगी, अरे जब गर्मी पड़ने लगेगा, जब मान लीजिए सौ डिग्री टेम्परेचर हो जाएगा आपके राज्यों में, तो आप कैसे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कीजिएगा, आप कूलिंग सिस्टम कितना डेवलप करिएगा बताइए। आप समझने का प्रयास कीजिए, प्रकृति प्राकृतिक आवास का निर्माण करती है जहाँ पर आप सहज होकर रह सकते हैं। तो प्रकृति को, पृथ्वी को बचाने की आवश्यकता, उसके लिए किसी भी प्रकार का हमें मापदंड तय नहीं करने होंगे, इस चीज़ को समझना होगा। अब इसी पर, इसी के आधार पर भारत का स्वास्थ्य कार्ड बने, कार्ड बनेगा ग्रीन क्रेडिट, तो यह कॉन्सेप्ट भारत के द्वारा दिया गया है कोप 28 में, तो इसे भी याद रखिए। ग्रीन क्रेडिट की पहल की घोषणा की, जिसमें दरअसल भारत ने पर्यावरण अनुकूल जीवन शैली लाइफ मिशन को प्रोत्साहित करने के लिए एक क्रेडिट कार्यक्रम अधिसूचित किया। जैसे कि हम लोग स्वास्थ्य कार्ड लेते हैं, वैसे ही ग्रीन कार्ड क्रेडिट कार्ड की कॉन्सेप्ट है, इसे भी देख लीजिएगा। चलिए फिर हम लोग कल मिलते हैं। जो भी YUKTI IAS पर आप लोगों को लाभ दिया जा रहा है उसका लाभ लीजिए आप लोग। वो ऐप डाउनलोड कीजिए, ऐप डाउनलोड कीजिएगा, ऑटोमेटिक सारी चीज़ें आपको फंक्शन देखने को मिल जाएगा, आपसे हमारी टीम मिलेगी। कोई भी समस्या हो मैसेज ड्रॉप कीजिए, सभी का चैट बॉक्स डेवलप किया हुआ है। आप जैसे ही पैकेज खरीदिएगा, पैकेज का भी एक ग्रुप बनेगा अलग से, एक कम्युनिकेशन ग्रुप है, समर ग्रुप, सभी स्टूडेंट उसमें जुड़े हुए हैं, तो आप सभी का लाभ ले सकते हैं, इन सब चीज़ों को समझ सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। तो चलिए फिर कल मिलते हैं नए न्यूज एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।